हेलो ट्रेडर्स, तो इस वीडियो में हम चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि चार्ट पैटर्न technical analysis का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। बिना चार्ट पैटर्न्स के technical analysis अधूरा है। हाँ, जो लोग इंडिकेटर्स पर काम करते हैं उनके लिए चार्ट पैटर्न्स का इतनी वैल्यू नहीं है, लेकिन जो पूरे प्राइस एक्शन पर, प्योर प्राइस एक्शन पर काम करते हैं उनके लिए चार्ट पैटर्न्स सबसे पहले आते हैं। तो ये वीडियो उसी के बारे में है, क्योंकि जब ट्रेडर्स नए मार्केट में आते हैं तो उनको ये पता ही नहीं होता है कि कौन से चार्ट पैटर्न्स होते हैं और वो किस तरह से फॉर्म होते हैं। तो ये वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूँ। ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन इस वीडियो को देखिए और समझिए। और ये पार्ट वन है, इसमें मैं आपको, मैंने जो पी डी एफ बनाई है ये मेरी खुद की है, पर्सनल पी डी एफ है। इसमें मैं आपको समझाऊंगा चार्ट पैटर्न्स क्या होते हैं और उन वो दिखते कैसे हैं। इसके बाद मैं लाइव मार्केट में जब पार्ट सेकंड बनाऊंगा तो उसमें मैं बताऊंगा कि रियल मार्केट में ये कैसे फॉर्म होते हैं। और इस पी डी एफ को मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर भी अपलोड कर दूंगा, तो आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और मेरे टेलीग्राम चैनल को अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर टिप्स और सिग्नल्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे और किसी भी तरह का लिंक नहीं मिलेगा। वहाँ पर सिर्फ एजुकेशन रिलेटेड चीज़ें मिलती हैं और आप चाहे तो उसको ज्वाइन कर लें। तो चलिए अब इस वीडियो में हम देखते हैं कि हम चार्ट पैटर्न्स कौन कौन से होते हैं और वो किस तरह से यूज़ में आते हैं। तो अभी हम यहाँ बात करेंगे top ten chart patterns जो सभी ट्रेडर्स को पता होने चाहिए। जो न्यू ट्रेडर्स होते हैं उनको पता नहीं होता है और वो इंडिकेटर्स और सिग्नल्स की तरफ जाते हैं। लेकिन चार्ट पैटर्न्स ऐसी टेक्निकल चीज़ है जो आपको आधे से ज़्यादा सक्सेस तो किसी भी स्टॉक के एनालिसिस में वैसे ही दे देंगे। और जो प्रो ट्रेडर्स होते हैं वो इन चार्ट पैटर्न्स का यूज़ बहुत अच्छे से करते हैं और ट्रेडिंग करते करते आप भी इनका यूज़ करने लगेंगे। तो सबसे पहले बात ये होती है कि चार्ट पैटर्न्स होते क्या हैं। तो चार्ट पैटर्न्स एक तरह के ऐसे पैटर्न्स होते हैं कि वो हमें ये बताते हैं कि किसी स्टॉक ने जो अपने पास्ट में किया है, यानी कि जो उसने पहले किया है, उसके बाद वो आगे क्या करने वाला है। इस चार्ट पैटर्न्स में वो स्टॉक एक रेंज में आ जाता है, जिसके बाद ये चार्ट पैटर्न्स फॉर्म होते हैं और आगे हमें पता चलता है कि अब ये क्या करने वाले हैं इन्होंने। और ये हमें पता इसलिए पड़ता है क्योंकि उन्होंने पहले क्या कर रखा होता है। तो चार्ट पैटर्न्स का उपयोग इसलिए होता है ट्रेडिंग में। अब best chart patterns कौन से हैं? सबसे पहले हेड एंड शोल्डर्स, फिर double top, double bottom, rounding bottom, cup and handle, wedges, pennant और flags, ascending triangle, descending triangle और सिमेट्रिकल ट्रायंगल। तो जो टाइप्स ऑफ चार्ट पैटर्न है वो तीन टाइप के होते हैं।
एक होता है कंटिन्यूएशन पैटर्न, रिवर्सल पैटर्न और बैलेटरल पैटर्न्स। कंटिन्यूएशन पैटर्न का मतलब ये होता है, जैसे कि लिखा हुआ है कि continuation signals then an ongoing trend will continue, मतलब कि जो कंटिन्यू कंटिन्यूएशन पैटर्न्स है तो वो ये बताता है कि अगर जैसे कोई स्टॉक बुलिश है और फिर ये पैटर्न बनता है तो इसका मतलब है कि इसके बाद भी वो स्टॉक बुलिश ही रहेगा। एक हो, फिर होता है रिवर्सल चार्ट पैटर्न्स। ये वो होते हैं कि अगर कोई स्टॉक बुलिश है और फिर ये रिवर्सल चार्ट पैटर्न बनता है, इसका मतलब है कि वो ट्रेंड चेंज करने वाला है और वो बियरिश होने वाला है। और अगर कोई स्टॉक बियरिश है तो रिवर्सल चार्ट पैटर्न बनने के बाद हमें ये पता पड़ेगा कि वो बुलिश की ओर जा रहा है, मतलब वो ट्रेंड चेंज कर रहा है। और एक है बिलेटरल चार्ट पैटर्न्स। ये वो चार्ट पैटर्न्स होते हैं जो जब फॉर्म होते हैं ये चार्ट पैटर्न्स किसी स्टॉक में, तो इसका मतलब होता है कि वो चार्ट स्टॉक ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी जा सकता है, मतलब कि वो बुलिश ट्रेंड में भी रह सकता है और बियरिश ट्रेंड में भी रह सकता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न। तो इसके बारे में भी हम इसी वीडियो में जानेंगे। तो ये तो हो गया टाइप्स ऑफ चार्ट पैटर्न के चार्ट पैटर्न के टाइप्स क्या हैं। सबसे पहला है हेड एंड शोल्डर पैटर्न्स। ये है हेड एंड शोल्डर पैटर्न्स, आप ये पढ़ सकते हैं, मैंने जो लिखा है, और ये पी डी एफ भी आपको मिल जाएगी। हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न का मतलब ये होता है कि इसमें एक शोल्डर होता है, जैसा कि आपको नीचे इमेज में दिख रहा है, एक होता है हेड और एक शोल्डर। शोल्डर्स हेड से हमेशा नीचे रहेंगे और उनके जो नेकलाइन होती है वो ये होती है, और ये एक बियरिश रिवर्सल पैटर्न है। मतलब कि अगर कोई स्टॉक बुलिश है और उसके बाद हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न बनता है तो वो उसके बाद ट्रेंड चेंज करके बियरिश में आएगा। और उसका उल्टा होता है, यहाँ मैंने थोड़ी गलती से इंटर्न्ड हेड एंड शोल्डर लिख दिया है, ये इंटर्न्ड हेड एंड शोल्डर नहीं है, ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर है, मतलब कि हेड एंड शोल्डर्स का उल्टा। ये एक बुलिश रिवर्सल पैटर्न है। इसमें जब शोल्डर बनता है उसके बाद हेड बनता है और उसके बाद एक और शोल्डर बनता है और ये नेकलाइन को जब तोड़ता है तो उसके बाद वो ट्रेंड चेंज करके बियरिश से बुलिश की ओर जाने वाला होता है। इसके बाद है डबल टॉप पैटर्न। इसको आप एम पैटर्न भी कह सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न है जो कि हमें ट्रेंड के बारे में बताता है। ये भी एक रिवर्सल पैटर्न है, ये बियरिश रिवर्सल पैटर्न है। इसमें क्या होता है, स्टॉक अगर बुलिश है तो वो ऊपर एक टॉप बनाता है, उसके बाद थोड़ा सा नीचे आता है, रिट्रेसमेंट करता है और फिर ऊपर जाने की कोशिश करता है। लेकिन जो सेकंड वाला टॉप होता है वो पहले वाले टॉप से थोड़ा नीचे बनता है और ये एक नेकलाइन है जिसको वो ब्रेक करता है, तो ये अच्छा बियरिश मूवमेंट दे सकता है। फिर है डबल बॉटम। ये एक बुलिश रिवर्सल पैटर्न है, यानी कि कोई स्टॉक जो कि नीचे जा रहा है और उसके बाद वो एक बॉटम बनाता है, उसके बाद वो पुल बैक लेता है और उसके बाद नीचे आता है और वो एक बॉटम और बनाता है, लेकिन वो जो पहला वाला बॉटम होता है उससे ये बॉटम ऊपर बनता है थोड़ा।
मतलब कि लोअर हाई। तो और जब ये नेकलाइन को ब्रेक करता है तो इसके बाद ये ऊपर जाने की कोशिश करता है। तो ये होता है डबल बॉटम पैटर्न, जिसको आपको सीखना है और ये फॉर्म कैसे होता है ये मैं पार्ट टू में भी बताऊंगा। उसके बाद है rounding bottom. Rounding bottom chart pattern क्या होता है कि ये एक बुलिश रिवर्सल मान सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें क्या होता है कि स्टॉक पहले तो थोड़ा सा ऊपर जाता है, उसके बाद बिल्कुल नीचे आता है और फिर एक रेंज में घूमता है। जैसे कि आप देख सकते हैं फोटो में, पहले ये ऊपर गया, फिर उसके बाद ये एकदम नीचे आया, फिर ये एक रेंज में ये रहा, फिर यहाँ से ऊपर गया। तो इसको कहते हैं राउंडिंग बॉटम। तो इसमें क्या होता है, ये जब फॉर्म होता है तो इसका मतलब है कि ट्रेंड चेंज होने वाला है और वो बुलिश की ओर जाने वाला है। अब जो है वो है cup and handle pattern. Cup and handle pattern rounding bottom का ही नेक्स्ट पार्ट है, लेकिन इसमें जब राउंडिंग बॉटम बनता है ये कप, लेकिन ऊपर जाने के बाद ये थोड़ा सा रिट्रेसमेंट करता है और एक ये रेंज में आता है, और उसको जब रेंज को ब्रेक करता है तो ये बुलिश मूवमेंट देता है अच्छा वाला। तो इसको बोलते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न। ये आप देख सकते हैं कप की तरह बन रहा है, फिर ये उसका कप को हैंडल है और ये जब इसको ब्रेक करता है तो एक बुलिश मूवमेंट देता है। उसके बाद है राइजिंग वेज पैटर्न। ये एक बियरिश पैटर्न है जिसमें कि एक स्टॉक है वो एक रेंज में ऊपर की तरफ जाता है, लेकिन वो ट्रायंगल की तरह लास्ट में अपने जो दोनों ट्रेंड लाइन होती है उनको मिलाता नहीं है। ये ट्रेंड लाइन को छोटा करता जाता है लेकिन ऊपर की तरफ जाता है और एक रेंज में घूमता है, और जब ये अपनी नीचे वाली रेड लाइन को तोड़ता है तो उसके बाद ये बियरिश हो जाता है और ये बिल्कुल नीचे आता है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि राइजिंग वेज क्या होता है, ऊपर की तरफ जा रहा है, एक रेंज में घूम रहा है, और ये जो इसका सपोर्ट है इसको तोड़ता है तो ये देखिए आप फॉल करता है। ये है राइजिंग वेज, ये एक बियरिश पैटर्न है। अब आ रहा है फॉलिंग वेज। इसमें उसका उल्टा है, वो ऊपर की तरफ जाता है एक रेंज में, ये नीचे की तरफ जाता है। इसमें दो ट्रेड लाइंस होती है, उसकी एक रेंज में घूम रहा है, और जब ये रेजिस्टेंस को तोड़ता है, उसमें राइजिंग वेज में सपोर्ट को तोड़ता है तो बियरिश की तरफ आता है। फॉलिंग वेज में क्या होता है कि जब ये रेजिस्टेंस को तोड़ता है तो ये ऊपर की तरफ जाता है, जैसा कि आपको इस पिक्चर में दिख रहा है। वीडियो को एंड तक देखना, मैं लास्ट में आपको टिप बताऊंगा कि पैटर्न्स का यूज़ कितने टाइम फ्रेम पे करना चाहिए जो हमको बेनिफिट देगा। ठीक है ट्रेडर्स। अब है पेनेंट और फ्लैग्स। पेनेंट बनते हैं ट्रायंगल फॉर्म में, जैसा कि आपको ये दिख रहा है, ये दोनों नीचे बुलिश और बियरिश पेनेंट है, ये दोनों ट्रायंगल फॉर्म में है। और फ्लैग ये दोनों चैनल पैटर्न में है।
ठीक है, तो सबसे पहले हम फ्लैग्स के बारे में बात कर लेते हैं कि फ्लैग्स में क्या होता है, एक पोल होता है, फिर एक रेंज में ये बनता है और जब उस रेंज को तोड़ता है तो ये बुलिश की ओर सिग्नल होता है। और वैसे ही जो बियरिश होता है उसमें ये पोल नीचे की तरफ बनता है, फिर ये फ्लैग की तरह पैटर्न बनाता है, फ्लैग ये एक रेंज में ऊपर की तरफ जाता है और फिर ये जब अपने सपोर्ट को तोड़ता है तो ये नीचे की ओर आता है। ये जो ऊपर वाला है ये है बुलिश फ्लैग और ये जो नीचे है जिसका नीचे पोल है और ये फ्लैग, ये है बियरिश फ्लैग। ओके ट्रेडर्स, अब पेनेंट क्या होता है, एक ट्रायंगल होता है, एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल टाइप ही ट्रायंगल होता है। इसमें क्या होता है कि एक पोल होता है, एक ट्रायंगल बनता है और एक रेंज में जब स्टॉक ट्रेड करने लगता है, मूवमेंट करने लगता है, मतलब कि एक रेंज में जब स्टॉक मूवमेंट करने लगता है और उस मूवमेंट को, उस ट्रायंगल को यानी उस पैटर्न को तोड़ता है तो ये ऊपर की तरफ जाता है, तो इसको बुलिश पेनेंट बोलते हैं। और जब ये एक रेंज में घूमता है, फिर ये पोल बनाता है, फिर ये एक रेंज में घूमता है और हम ट्रेंड लाइन से एक ट्रायंगल को बनाते हैं और जब ये उस रेंज को तोड़ता है सपोर्ट को, तो ये नीचे की ओर आता है। ये है बियरिश पेनेंट और ऊपर वाले हैं फ्लैग पैटर्न। अब है असेंडिंग ट्रायंगल। असेंडिंग ट्रायंगल एक बहुत ही अच्छा और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बुलिश पैटर्न है और बहुत स्ट्रॉन्ग भी मान सकते हैं आप। इसमें क्या होता है कि जो ऊपर की ये जो लिखा हुआ है आप ये पढ़ लीजिए, पी डी एफ मिल जाएगी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे, उसमें पढ़ लेना आप। तो उसमें क्या होता है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचते हैं हम दो या तीन पॉइंट्स को मिलाकर और नीचे से ट्रेड लाइन खींचते हैं लोअर पॉइंट्स को मिलाकर, और उस रेंज में जब ये स्टॉक मूव कर रहा होता है और जब ऊपर की जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको तोड़ता है तो इसका मतलब है कि बहुत अच्छा बेरिश सॉरी बहुत अच्छा बुलिश मूवमेंट हमको मिलने वाला होता है और इसको कहते हैं असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। इसमें ऊपर की तरफ हॉरिजॉन्टल लाइन होती है और नीचे ट्रेड लाइन होती है। जब इसको एक रेंज को तोड़ता है और जब ऊपर जाता है तो ये असेंडिंग ट्रायंगल बनता है और हमें बुलिश मूवमेंट देखने को मिलता है। उसी की तरह होता है डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। ये बहुत स्ट्रॉन्ग बियरिश पैटर्न होता है। इसमें नीचे के जो पॉइंट्स होते हैं सपोर्ट, उनको हॉरिजॉन्टल लाइन से हम जब ड्रॉ करते हैं और एक से दूसरे को ज्वाइंट करते हैं और ऊपर से जो ट्रेड लाइन खींचते हैं हम पॉइंट्स को मिलाते हुए, तो जब इस सपोर्ट को तोड़ता है ये इस एरिया से, तो ये बहुत अच्छा और बहुत स्ट्रॉन्ग बियरिश मूवमेंट देता है। ये होता है डिसेंडिंग ट्रायंगल। उसके बाद है सिमेट्रिकल ट्रायंगल। इसमें जो ऊपर के जो पॉइंट बनता है और जो नीचे का पॉइंट बनता है ये दोनों बराबर रेंज के बनते हैं, जैसा कि आपको इसमें दिख रहा है।
इसमें कोई ऊपर ज़्यादा बन जाएगा और नीचे ज़्यादा बन जाएगा ऐसा नहीं होता है। इसके दोनों पॉइंट्स जो लोअर लो बनते हैं और हायर हाई बनते हैं, ये दोनों की रेंज बरोबर होती है। और जब ये दोनों तरफ ट्रेंड लाइन खींचते हैं और ये जब ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो बुलिश मूवमेंट मिलता है और नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है तो बियरिश मूवमेंट मिलता है। ये क्या होता है, बिलेटरल चार्ट पैटर्न है। ये हमको दोनों तरफ का मूवमेंट दे सकता है। आप इस दूसरे वाले पिक्चर में देख रहे हैं कि ऊपर से आया, ये इसने फॉर्म किया सिमेट्रिकल ट्रायंगल और उसके बाद नीचे बियरिश हमको बहुत अच्छा मिला और इसका टारगेट नीचे उतना ही है जितना इसका पोल था ऊपर का। तो ये हमारा लास्ट पैटर्न था, symmetrical triangle pattern. I hope आपको ये समझ में आया होगा ये चार्ट पैटर्न्स कैसे काम करते हैं हमारे को technical analysis में ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने के लिए कि आगे कोई स्टॉक क्या करेगा। अब सवाल ये आता है कि ये जो पैटर्न्स है ये किस टाइम फ्रेम पे बनाना अच्छा रहता है। तो मैं आपको कहूँगा कि जितने कम टाइम फ्रेम पे आप पैटर्न्स को ढूंढेंगे उतना जल्दी मिलेगा, क्योंकि मंथली में अगर आप कोई पैटर्न ढूंढेंगे तो उसको एक कैंडल एक मंथ की होती है, तो कितने महीने लग जाएंगे एक स्टॉक को एक चार्ट पैटर्न फॉर्म करने के लिए, बनाने के लिए। और जितना कम टाइम फ्रेम होगा तो उतना जल्दी चार्ट पैटर्न बनेगा। तो सबसे अच्छा अगर टाइम फ्रेम मैं बताऊं कि चार्ट पैटर्न बनाने का, तो आप फाइव मिनट को यूज़ कीजिए, फिफ्टीन मिनट को यूज़ कीजिए, थर्टीन मिनट को यूज़ कीजिए। इसमें जो चार्ट पैटर्न बनेगा वो जल्दी भी बनेंगे और आपको छोटे छोटे मूवमेंट्स कैच करने को भी मिलेंगे। लेकिन बड़े चार्ट बड़े टाइम फ्रेम पे अगर कोई चार्ट पैटर्न बनता है तो उसको तो आप अपॉर्चुनिटी की तरह लीजिए, क्योंकि वो इतना अच्छा मूवमेंट देगा कि आपको प्रॉफिट बहुत बड़े बड़े होंगे। तो आप इसको किसी भी टाइम फ्रेम पे यूज़ कीजिए, बस कम टाइम फ्रेम पे यूज़ करेंगे तो जल्दी बनेंगे, बड़ी टाइम फ्रेम पे यूज़ करेंगे तो बहुत कम आपको ये चार्ट पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। लेकिन ट्रायंगल पैटर्न और चैनल पैटर्न ये तो आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। इन पर भी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। तो जो चार्ट पैटर्न्स होते हैं आप उनको five minute, fifteen minute, thirty minute पे यूज़ कीजिए। और जैसा कि मैं जो बड़ी टाइम फ्रेम वन डे की टाइम फ्रेम पे अगर कोई चार्ट पैटर्न बनता है तो वो बहुत बड़े टारगेट देता है, और छोटी टाइम फ्रेम पे आपको अच्छे अच्छे टारगेट उसमें भी मिल जाते हैं। तो आप कम टाइम फ्रेम पे बनाएंगे तो आपके चार्ट पैटर्न जल्दी बनेंगे, बड़ी टाइम फ्रेम पे बनाएंगे तो आपके चार्ट पैटर्न्स फॉर्म होने में थोड़ा टाइम लगाएगा, लेकिन चार्ट पैटर्न ज़रूर बनेंगे। तो आप इसको किसी भी टाइम फ्रेम पे बना सकते हैं। अगर आप इंट्राडे करते हैं, स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, तो आपको फाइव, फिफ्टीन और थर्टी मिनट और वन आवर काफ़ी है पैटर्न्स बनाने के लिए। और अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं तो आप वन डे पे चार्ट पैटर्न बनाइए। तो ये वीडियो अभी यहीं एंड करते हैं। अगर आपको ये पसंद आया है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता है कि मैं वीडियोज़ बनाऊँ।